वैल्स है कोफड़ा प09 यूटुपड कि करेंगे यह कपड़ा मैंने लिया है दिखो यह कौटन का कपड़ा है थोड़ा स flourish कौटन रहता है न वह कपड़ा है और यह अस्तर का सीम्पल कौटं जुआ वादा नहीं रहता है यह मैंने लिए है 2 मेंतर से पहले जो मैंने कुरटी बनाइ थी न वह दिखा देती हुं दीखा देन। यह कुरटी है इसका गला सिंपल राउंग से बोट-नेट भी बोल सकते हो हो हय है है non ना यह वहला हैец मैं मि लremo इतनी लैं और एक यह को ऐए चुंपर कंपी का én केचला तो इसके उपर पर क्यों गळा करेंगे तो चुछ अच्छेlil करें यह खोप2021 बंग अजा लगे हैं अक्सपाइब का constituents और एक और भी है यह ग्रीन कलर का है यह भी ग्रीन ही है यह वार में थोड़ा सा नेक ऐसा किया है गले पर उसे दोरी बानने वाला पर यह लटकन भी लगाई है इसके साथ पैंड भी है लेकिन वह सीलना बाकी है तो गूर्ती सील दी तो मैंने सोचा यह आप लोगों को दिख आपको यह सब कूर्ती कैसी लगी तो कमेंट में बताना अभी चलो यह वाली कूर्ती कर्टिंग और स्टिचिंग करते हैं वह सब कैसे करती हूं आप आगे आगे वीडियो में देखते जाना प्लेस के पासे करले हम अस्तर की कटिंग करेंगे यह तू फोल्ड है यह इसको फोर फोल्ड करना है ऐसे फोर फोल्ड किया यह वाली बन साइड है यह खुली साइड है यहां से हमें मार्किंग करनी है शोल्डर का साड़े छे इंच का बॉक्स बनाना है कि कि शो़्डर साढ़े शेकत हो गये अभी यहां से चैस्ट लेनी है चैस्ट पर हमारी 31 है तो यहां से एक्रमार्थरी स़े करनी है पिर यहां और शाड़े강 8 लाए प्लस करनी है इसके लिए हो गें अभी यहां पे आम फोल का निशान देने के लिए इसको आधा इंच अंदर से लाइन करनी है फिर ऐसे रावन में यहां सेव दे देना है फिर दुसरा ऐसे दो सेव दे देना है अभी कमर लंबाई हमारी 14 है तो 15 इंच पे एक इंच सिलाई के लिए 15 इंच पे मार्किंग करनी है दोनों साइड पर यह हो गया अभी यहां से कमर लेनी है कमर साड़े छे पर लेनी है साड़े छे और आठ इंच यह कमर और चैस्ट कैसे साड़े शे और आठ पर आया वो सब आप स्क्रीन पर देख रहे हो गये यह तो हो गया अभी यह वाली दोनों लाइन को जोड लेना है यहां से इतना हो गया यह जो मार्किंग की थी उसको काट लेना है यह काट के हो गया अभी यह वाला भी कपड़ा जोइंट है ना इसमें आपका होगा तब ही काटना है यह वाला मेरे में जोइंट था इसके लिए इसको भी काट के अलग कर लेना है यह काट लिया अभी आम होल की कटिंग कैसे करनी है तो पीछे का जो पार्ट से उसको अंदर कर लेना है और आगे में जो राउंड से दिया उसको काट लेना है फिर वापस से उसको सीधा करके यहां से थोड़ा सा ही काट लेना है ऐसे काटना है थोड़ा सा दिखना चाहिए वैसे अभी आगे के गले के लिए यहां पे तीन इंच पे मार्किंग करनी है और ऐसे में छे इंच पे फिर V-sip देना है ऐसे round में थोड़ा सा round करना है ऐसे V-sip देना है यह हो गया पीछे का parts को side में करके इसको यहाँ पे paste कर लेना है यह हो गया आगे का अभी पीछे के लिए भी यह 3 इंच पर marking करनी है फिर देर्ड इंच ऐसे में और box बना लेना है फिर round में सेब देना है और इसको काट लेना है यह आगे पीछे का दोनों अस्तर का cutting हो गया अभी नीचे के गेर के लिए यह जो कपड़ा बचा है ना उसको ऐसे fold करना है एक बार फिर इसको ऐसे रख लेना है इसे cross में यह रख लिया फिर जो उपर का हमने काटा था ना वो कोई भी एक पार्ट को यहाँ पे रखे इसे सीधी line कर लेनी है यह 8 इंच की है फिर इसको ऐसे round में save देना है जो बन साइड रहेगा न वो round नीचे की साइड आना चाहिए और खुली साइड रहेगा वो round थोड़ा सा उपर रहना चाहिए फिर जो round save दिया वो भी आठ आया की नहीं वो देख लेना अभी उसकी land के लिए साड़े 13 से 37 इंच पे ऐसे रख के round में marking कर लेनी है मैंने जैसे किया था ना same वैसे ही करना है ऐसे 37 में फिर यह round कर लिए अभी इसको काट लेना है यहां से भी काट लिया यहां पे बीच में एक कर दे देनी है यह कपड़ा तो खुला ही रहेगा एक बं रहेगा तो उसको भी काट लेना है यह काटके हो गया यहाँ पे जॉइंट लगाने के लिए कपड़े को ऐसे रखके फिर जो ज्यादा कपड़ा है उसको काट लेना है फिर यहाँ पे इसको ऐसे रखके जॉइंट लगा लेना है यह हो गया यह जो कपड़ा है ना इसको अब उल्टा fold करना है एक बार fold किया हूँ फिर वारपस से fold करना है एक बार इस से total 4 fold हो गए है जो इसके उपर जो हुने cotton का कटा था न इसको रख लेना है ये बंड साइड और ये बंड साण दोनों सेम रहना चेले हैं फिर अस्तर से ज्यादा कपड़ा काटना है यह दो पिस मिल जाएंगे हम ऐसे अभी जो अस्तर का कटिंग कैसे किया था नहीं इसको क्रॉस फोल्ड करके सैम वैसे ही इसको भी कटिंग करना है अस्तर वाला पार्ट से इसके उपर रख लेना है कमर जितनी है उतना ही फिर इसको यह काट लेना है यहां पे भी काट लेना है यह बीच में एक कट्स दे देनी है और यहां का कपड़ा जोइंट रहेगा उसको भी काट लेना है यह हो गया अभी यहाँ पे भी जॉइंट तो लगाना पड़ता है यह सब में तो इसमें भी लगाना है जो बचा हुआ कपड़ा है इसको यहाँ पे रखके यह जॉइंट लगा लिया और जो ज्यादा कपड़ा है उसको ऐसे उल्टा करके यहां से काट लेना है यह हो गया अस्तर को भी ऐसे ही जॉइंट लगा लिया फिर इसको भी काट लेना है भी इसको जॉइंट कैसे लगाना है तो सीधे अस्तर पे कपड़े को भी उसके उपर सीधा ही रखना है फिर यहां पे सिलाई लगा लेनी है यह देखो ऐसे दो पीस मिल जाएंगे हमें यह हो गया इसको side कर लेना है अभी उपर का parts ready करने के लिए यह जो कपड़ा है उसको सीधा रखना है उसके उपर इसको रखके marking की थी उस पे double silah लगा लेनी है पीछे के parts को भी same वैसा ही करना है यहां पर silah लगानी है double silah यह silah लगा के हो गया अभी जो बच्चा हुआ कपड़ा है उसको काट लेना है फिर इसमें छोटी-छोटी cuts देनी है गल्ले पे यह cuts लगा के हो गया अभी इसको इसे उल्टा कर लेना है और यहां पर वापस से एक silah लगा लेनी है फिर यह पूरे में silah लगा लेनी है यहां पर यहां से यहां तक यह हो गया और जो ज्यादा कपड़ा है बच्चा है ना उसको तो काट लेना है यह काट के हो गया अभी shoulder joint करने के लिए यह सीधे पर इसको उल्टा रखे shoulder पर double silah लगा लेनी है फिर भाई की कटिंग के लिए भाई हमारी तीन की है तो एक इन silah तो चार इंच लेना है यहां से चार इंच पर मार्किंग करनी है यहां पर भी चार इंच की मार्किंग करनी है फिर इसको ऐसे करकि यहां पर दो इंच की मार्किंग करनी है फिर मुड्डो लेना है साड़े आट और मोरी हमारी जितनी भी है न उसका आधा करना है उसमें एक इन silah प्लस करनी है तो साथ इंच पर मार्किंग करनी है फिर ऐसे राउन में सेब देना है दो वी इसको जो हमने सेब दिया उसको काट लेना है अभी जो अंदर वाला सेब दिया उसको भी काट लेना है वो आगे आएगा और इसको भी काट लेना है यह हो गया अभी इसको उल्टा करके मोरी पे ऐसे डबल फोल्ड करके सिलाई लगानी है दोनों बाई में से हम वैसा ही करना है ये सिलाई लगा के हो गया देखो ये हो गया अब ही अस सोल्डर जॉइंट करना था वो भी कर लिया देखो ये ऐसे विसलिवस लगानी है न वो कैसे लगानी है तो यह वाल आगे का पाड़ से न ऐसे करके देख लेने का कि जो छोटा वाला किया था न यह छोटा पीस वो आगे रहना चाहिए वैसे ही रखना इसको सिधा यह उसके उपर बाई को उलटा रखना है जो पॉइंट दिया था वो यहाँ पर आना चाहिए पिर यहां से रेकर शिडाय लगा लvatाएगा, सेम साइट हैं एक से करके लगा लेकांगा हैं स्लीव हमारी रेडी हो गही अभी नीचे का गयर है न उसको जाइन कैसे करना है तो उपर का पार से उसको सीधा रख नहां है फिर इसके उपर इसको उल्टा रखके यहाँ पे सिलाई लगा लेनी है यहाँ पे भी सेम ऐसाई करना यह देखो यह हो गया अभी इसको फिनिशिंग करनी है ना इसके लिए मैं ऐसे सिलाई लगा रही हूँ आपको नई करनी हो तो उल्टे पे उल्टा करके आप सिलाई लगा के फिटिंग कर सकते हो इसको ऐसे करके यहां से अस्तर को जॉइंट करना है सिर्फ अस्तर को यह देखो ऐसे सिलाई लगानी है फिर कपड़े को अलग से सिलाई लगानी है फिर इसको उल्टा कर लेना है फिर यहाँ पर वापस से एक सिलाई लगा लेनी है सिर्फ अस्तर पर यहाँ पर भी सेम ऐसा ही करना है यह देखो ऐसे हो जाएगा तो अंदर फिर इसको ऐसे उल्टा दो बार मोड के सिलाई लगा लेनी है अभी fitting करना है तो जितना भी हमारा नाप है ना उसका आधा करके fitting करना है यहाँ पर 6 इंच का fitting करना है बाई में 12 की बाई है तो 6 का करना है अभी chest 16 इंच पर marking करना है और कमर 13 हफ में marking करना है फिर जो हमने point लगाया था उन दोनों को joint कर लेना है यहाँ से नीचे से थोड़ा साई करना है डबल सिलाई लगा लेनी है यहाँ पर यह सिलाई लगा के होगे अब इसको सीधा कर लेना है ऐसे करके कुरती हमारी पूरी रेडी हो गई थैंक यू सो मच पर वाचिंग इस वीडियो वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज प्लीज वीडियो को लाइक कॉमेंट सेर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना मिलते है अब न्यू वीडियो के साथ